फोकस में ना कोई इशू है, ना इसका जो ट्रांजिशन में एक बहुत लैग या frame drop जो रहता है उसमें कुछ ऐसा कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। दोस्तों मेरे सामने अभी रियलमी का X2 device है और ये अपडेट आने के बाद जो नया UI 2.0 Android 11 का अपडेट आया वो आने के बाद काफ़ी lag issue हर जगह आ रहा है। तो ये वीडियो मैं बेसिकली फोकस कर रहा हूँ कैमरा के ऊपर। कैमरा में बहुत सारे ऐसे इश्यूज आ रहे हैं कि फ्लैश काम नहीं कर रहा है, ठीक से फोकस नहीं हो पा रहा है, पिक्चर बहुत ब्लर आ रहा है, क्लियरिटी नहीं है पिक्चर में, ऐसे वगैरह वगैरह बहुत सारे इश्यूज आ रहे हैं। तो मैं इस फ़ोन में आपको दिखा रहा हूँ कि कैमरा कैसे काम कर रहा है, ठीक है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओके, चलिए मैं आपके सामने अभी कैमरा को ओपन करता हूँ। ये दो ऑब्जेक्ट है मेरे सामने, आप देख सकते हैं। ये कैमरा देखिए कितना जल्दी ओपन हो रहा है और आप देख सकते हैं फोकस में ना कोई इशू है, ना इसका जो ट्रांजिशन में एक बहुत लैग या frame drop जो रहता है उसमें कुछ ऐसा कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। आ, मैं ये वीडियो मोड है, मैं फ़ोटो मोड में जाता हूँ अभी, ठीक है। ये देखिए फ़ोटो मोड है ये, और ये थोड़ा घुमा देता हूँ सुपरमैन को, ठीक है। तो कोई भी frame drop ऐसा नहीं है। मैं इसको अब वाइड एंगल में लेता हूँ। वाइड एंगल में आप देख सकते हैं आपके सामने मैं एक पिक्चर भी क्लिक करता हूँ, ओके, और मैं इसको भी ओपन भी करता हूँ। तो देखिए कितना जल्दी ओपन भी हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है। तो इसके पहले भी मैंने वीडियो मैंने डाला था कि इसको कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं। पर्टिकुलरली कैमरे के ऊपर ये वीडियो मैं फिर से डाल रहा हूँ, ठीक है, उसको ज़्यादातर फोकस करके, क्योंकि उसमें बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आए थे दोस्तों कि वो करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, मैं कोशिश कर रहा हूँ हेल्प करने के लिए। अगर नहीं हो रहा तो हो सकता है कोई दूसरा इशू हो सकता है आपके मोबाइल में जो कि सामने आपके आया नहीं है, ठीक है। लेकिन मेरा भी रियलमी X2 का सेम प्रॉब्लम था, कैमरा लैग का प्रॉब्लम था, लेकिन इसी सेम प्रोसीडियर से मैं इसको सॉल्व किया, ठीक है। तो ये विथ प्रूफ के साथ मैं दिखा रहा हूँ। जिनका नहीं हो रहा तो I am really sorry for that, बहुत अफसोस है। लेकिन जिनको इस प्रोसीडियर से हेल्प मिला है उनके लिए बहुत अच्छी बात है। तो मैं फिर से एक बार दिखाता हूँ आपको करना क्या होगा, तो वीडियो में बने रहिए। दोस्तों पहले आपको सेटिंग्स में चले जाना है, ठीक है। सेटिंग्स में जाने के बाद आप यहाँ पे नीचे चले जाइए, आपको ऐप मैनेजमेंट मिलेगा, ऐप लिस्ट में जाइए। ऐप लिस्ट में जाने के बाद ये थोड़ा अपना एप्लीकेशन को लोड करने में टाइम लेती है। तो ये होने के बाद आप शो सिस्टम में चले जाइए। यहाँ पे आपको करना क्या है, सिस्टम लॉन्चर को सिस्टम लॉन्चर लिखिए, ओके, सिस्टम लॉन्चर को आपको करना है स्टोरेज यूजेज में जाना है और क्लियर डेटा करना है सिंपली, ठीक है। मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ, तो मुझे अभी ज़रूरत नहीं है। ये करने के बाद आप चले जाइए कैमरा में। कैमरा में आपका जो मेन कैमरा है उसमें आप इसको क्लियर डेटा कीजिए। क्लियर डेटा करने के बाद फोर्स स्टॉप कीजिए। मैं यहाँ पर नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी मेरा होके रखा ही है, कर चुका हूँ ऑलरेडी। तो ये करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं इंजीनियर कैमरा एक देख सकते हैं, इन इसको भी आपको जाना है यहाँ पे स्टोरेज यूजेज में क्लियर डेटा कीजिए और फोर्स स्टॉप कीजिए इसको, ठीक है। अभी मेरा हाईलाइट नहीं है, लेकिन अगर आपका हाईलाइट है तो फोर्स स्टॉप कीजिए, वरना कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये दोनों होने के बाद आपको चले जाना है रिसेट लिखिए यहाँ पे ऊपर में। रिसेट लिखने के बाद आपको मिलेगा रिसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे जाने के बाद आपको सिर्फ यहाँ पे दोस्तों रिसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली छेड़ना है, बाकी कोई भी ऑप्शन को नहीं छेड़ना है। बहुत लोग ऐसा कहें कि पूरा डेटा उड़ गया मोबाइल का, तो अगर इरेज ऑल डेटा में क्लियर कर देंगे तो वही कांड होगा। तो सिंपली आपको reset system settings only click करना है, यहाँ पे पासवर्ड देना है, ओके करना है, थोड़ा टाइम लेगा। और मैं फिर से मैं बता रहा हूँ, ये सिस्टम फुल जो प्रोसेस है करने के लिए हो सकता है आपका मोबाइल और हैंग हो जाए जब आप कर रहे हैं, लेकिन कोई ऐसा इशू नहीं है। फ़ोन को आप रिस्टार्ट कीजिए, सब कुछ ओके हो जाएगा। कुछ देर छोड़ दीजिए अपना मोबाइल को, उसके बाद सब कुछ एज इट इज़ नॉर्मल हो जाएगा। इस प्रोसीडियर से होगा क्या, जो भी आपका वॉलपेपर, रिंगटोन, ब्राइटनेस जो भी है सब रिसेट हो जाएगा। तो ये तो फिर से आप सेट कर सकते हैं, लेकिन कोई भी डेटा आपका उड़ेगा नहीं। तो ये वीडियो मैं बेसिकली फोकस कर रखा हूँ कैमरा के ऊपर, क्योंकि बहुत लोग हैं कि अपने डिवाइस से यूट्यूब का चैनल चला रहे हैं, गेमिंग कर रहे हैं, स्ट्रीमिंग कर रहे हैं, तो उनको बहुत दिक्कत हो रहा है। तो ये बेसिकली उन लोग के लिए वीडियो है। तो दोस्तों मैं कोशिश कर रहा हूँ हेल्प करने के लिए। अगर इस प्रोसेस से आपको हेल्प नहीं मिल रहा है तो अफसोस है दोस्तों, हो सकता है कोई दूसरा इसका उपाय हो, लेकिन इस प्रोसीडियर को आप करके देखिए, अगर फ़ायदा मिल जाता है तो अच्छी बात है, है ना। तो प्लीज़ मेरे इस चैनल Technical Tuner को SUBSCRIBE कीजिए, LIKE कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड के साथ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो। Thanks for watching Technical Tuner and keep watching Technical Tuner.